नमस्कार आप देख रहा है वराट 24 न्यूज मैं पूजा रिवा के 22 वर्स के हरियों मिश्व कर्मा मश्रूम की खेती कर हर महीने 30 से 40,000 रुपय कमा रहे हैं वो भी पुराने कच्छे घर के 10 बाई 10 के एक छोटे से कम्रेज में हरियों BST Agriculture की पढ़ाई कर रहे हैं मश्रूम की खेती का आइडिया उन्हें यूट्यूब पर वीडियो देखकर आया आए उन्हीं से जानते हैं इस खेती के लिए आपको ज़्यादा जमीन की जुरुरत नहीं है कि आपके पास यदि कोई कमरा बना है तो आप उस कमरे का उतियों कीजे यदि कमरा नहीं है तो आप नॉर्मली जो घास पूस के एक ट्रटिया बना करके एक कमरा बनाईए उसमें भी आप इसकी खेती बहतर से बहतर कर सके अभी हम आएँ आपको यह मस्रूम जो हमारा तयार होता है उसमें अब आपको दिखाते हैं ये बैग इसमें मस्रूम जो है तो होता है जिसे बाहर का तापमान अंदर ना सके बाहरी दिवार में घासफूस लगा कर ठक दिया जिसे बाद में तापमान चेक किया तो मस्रूम की खेती के हिसाब से हुमिडिटी मिली बाचीत में हरियोम ने बताया कि सबसे पहले हम भूसे को कार्मेंडाजिन पाउडर और फार्मेल डिहाइडल के घूल में भूसे को स्ट्रेलाइज या किटाडू रहित बनाते हैं उसके बाद फिर 12 से 24 घंटों के लिए स्ट्रेलाइज होनी के लिए छोड़ देते हैं इसके बाद हम इस भूसे को छानने कے बाद PC बैक में भूसे की लेयर बाई लेयर रखते हैं एक प्लास्टिक के बैक में करीब 1 किलो भूसे के साथ 70 ग्राम डीज डालते हैं इसके बाद बैक को टाइट बाथ कर रख देते हैं टेंपरेचर मेंटेन होने के बाद अंधेरे में रखते हैं, इस बैग में उपर नीचे दो चार छेंद कर अंधेरे कमरे में एक से तेर्ड सब्ता के लिए छोड़ देते हैं, इस दौरान माईसीलियम जो एक धागे नुमा फफूंद होता है, वो अबनता है, माईसीलियम बन में दो से तीन बार फबारे से बैग और कमरे की सिचाई करनी पड़ती है, इसके साथ एक से दो हफते बार छोटे छोटे पिन हैट्स निकलना चालू हो जाते हैं, इसके दो तीन बार तोड़ कर मश्रूम को बाजार में बेच सकते हैं, करीब 40 से 50 दिन में मश्रूम तक का हो जाता है, आपको बता दे एक बैक की लागत 17 रुपए और कमाई 300 रुपए है, दो साल पहले मश्रूम की खेती की शुरूआत करने वाले हरियोम ने बताया कि एक बैक को तयार करने में 17 रुपए की लागत आती है, जबकि हर बैक से कमाई 200 से 300 रुपए होती है, प पेती कर 2-3 लाख रुपए तक कमा सकते हैं। जिम और फिटनेस क्लाब में उपयोग होने वाले पाउडर से लेकर एक दरजन प्रोडेक्ट मश्रूम से तयार हो जाते हैं। जैसे अचार, खाने की सबजी, बरी, पेस्ट, पाउडर, घोल, मेडिकल में इसका उपयोग होता है। साथ ही फूड प्रेसेसिंग यूनिट के माध्यम से याव्यापार और अच्छा हो सकता है। वहीं क्रिसी विज्ञान केंद्र दीवा के वरिस्ट वैज्ञानिक डॉक्टर एके पाण्डे ने बताया कि रिवा क्रिसी विज्ञान केंद्र में 1500 रुपए प्रति कीलो बीज आसानी से उपलब्ध करा दिया जाता है। इसकारे में डॉक्टर चंद्रजीत सिंग, डॉक्टर संजय सिंग, डॉक्टर बुचेश्तिवारी आदिका सहयोग रहता है। हमारा प्रयास है कि जादा लोग आद मिर्भर बनी जिसने मध्य परदेश के युवा किसानों को नयामन्च मिल सके। पुला काथ भी, डॉक्टर केवल सिंग बढगेल सर, उनके माध्यम से हमने मिलकर के ट्रेणिंग ली और ट्रेणिंग के बाद हम ने यह कार किया, और इस कार में फिर मैं विकत बरसों से इसकी खेती करने, श्टार्ट कर दिया और भी में मस्रून की खेती करता हूं। इसमें क्रिश्विज्ञान केंद्र में जो हमारे वरिष्ट ग्यानिक है डॉक्टर अंडे सर्ग और पूरे क्रिश्विज्ञान केंद्र का अच्छा सहयोग मिला और हमने इसकी खेती भी चालू कि इस खेती के लिए आपको ज्यादा जमीन की जुरुत नहीं है कि आपके पास यदि कोई कमरा बना है तो आप उस कमरे का उपियोग कीजे यदि कमरा नहीं है तो आप नॉर्मली जो घास पूस है घास पूस के एक ट्रटिया बना करके एक कमरा बनाईए उसमें भी आप इसकी जायों की बेहतर से मेहतर कर सकते है अभी हम आएं आपको यह मत् hac मुष्रूम आप इसमें से अच्छे से ले सकते हैं, यह आपके अच्छा देखवाल रखा है, तो आप अच्छा देखवाल रखा है, तो आप इसे 2 kg मुष्रूम ले सकते हैं तवाम बड़ी ख़बरों के लिए देखते रहे विरात्ति फो न्यूस समश्कार खुल गया, खुल गया, खुल गया, आपके शहर में सर्व सुविधा यूग्त स्काई रेस्टूरेंट खुल गया वेच, नौन वेच, भूजन का लुद्फ उठाने के लिए अवश्य पधारें हमारे यहां स्काई स्पेशल थाली के साथ जन्मदिन, तिलक, इंगेजमेंट, रिसेप्शन के लिए हॉल उपलब्ध है ओनलाइन ओर के लिए संपर्क करें 9039033661 पर पता याद रखें, स्काई रेस्टोरेंट, विश्वे विद्याले रोड, लोटस टावर, खुटे ही, रिवा